बिहार का सबसे बड़ा मुद्दा क्या है? बिहार का सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि बिहार के लोगों को अपने पडिवार को पालने के लिए अपना घरबार छोड़ करके दूसरे द्राज्यों में लाकर के काम करना पड़ता है और जब वहां काम करते हैं तो हमारे साथ क्या पड़ता होता है विहारी शब्द को इन लोगों ने गाली बना दिया है उनका खेथ हम काते हैं उनके लिए खेला लिक्सा हम चलाते हैं उनका घर हम बनाते हैं महनत मस्दूरी करते हैं लेकिन दो सब्द सम्मान के हमको नहीं मिल कि नेतारी संसत पहुच जाएंगे, अपने बेटा को फिर संसत बनाएंगे, तुम रोड पर खड़ा होकर के बंदे मात्रम करने का मतलब, बंदे मात्रम करने का मतलब अपने देश से प्याद करना होता, अपनी विट्टी से प्याद करना होता है, किसी पार्टी या नेता का पुदूशी करना नहीं हो इस बात को यार लगना कि अगर अपने देश से प्यार करते हो तो तुमको चिंता होनी चाहिए कि देश में भरस्ताचार ठीऊ पढ़ दहा है तुमको चिन्ता होनी चाहिए कि हमारे स्कूल और कॉलेज में पढ़ाई का आस्तर नीचे क्यों गिर रहा है। तुमको चिन्ता होनी चाहिए जो अन्न दाता हैं वो आज भासी लगाने को क्यों विवस हैं। तुमको चिंता होनी चाहिए कि SST का प्रसुनपत्र क्यों लीग कर दिया गया है। तुमको चिंता होनी चाहिए कि सिपाही भर्ती में घोटाला क्यों हुआ है। तरोगा भर्ती में घोटाला क्यों हुआ है। देश से प्यार करने का मत्तब देश के लोगों से प्यार करना होता है, यह बात अपने दिमाग में डाल लो, और अगर कोई हाथ में बंगुख लेकर अपने ही देश के लोगों के उपर गोली चलाता है, तो वो कुछ भी होगा लेकिन देश वक्त नहीं हो सकता यह बात हम जाना करी इसलिए मैं आप तमाम लोगों से कहना चाहता हूँ कि यह बड़ी रड़ाई है बड़ी रड़ाई इसलिए है कि एक तरफ आपको अपने हाथ में तिरंदा ठाम कर संविधान की प्रस्तावना को अपने सीने से लगाकर नफरत को हराना है और दूसरी तरफ जो रोटी, रोटी, कप्रा, मकान, सिक्षा, स्वार, सरक, विजली, पानी, आत्मसंवान की लड़ाई है उस आत्मसंवान की लड़ाई को आगे बढ़ाना है सरकार को हमको बताना परेगा और सहस से ख़ड़ा हो करके, सीना तां करके, सरकार के आँख में आँख डाल करके बताना परेगा कि या सरकार, तम है कितना तमन में तेरे, देख लिया है, देखेंगे जगे है कितनी चेल में तेरे, देख लिया है, देखेंगे कहें है कि यह भारत कि झानागी है और बाहरत थिया ыпेशना कि यह यह अजितनों है कोई बी ढहना कोओ आद आद ब्शंक में अपताइबब कर दी आप जाए ऐसाफ आप कोई भी कानून पाम्स कर दी कि आइछ हैं ज्रूंए करेंगे मैं आप तमाम लोगों को एक आमन्तरत्रन देने के लिए date 7 cela को Σब्सक्राद करने के लिए नुदू सरकार को हम कहेंगे कि या सरकार जड़ा गिल्लो गिल्लो दुश्मन भ्यान से कितने बाजू कितने सर हम अपना सर कटाने को तैयार है लेकिन अपना हथ छोड़ने को तैयार नहीं है इसलिए मैं आपको निवेदन करने के लिए आया हूं कि आप 29 फरवरी को गंधी मेदान आएंगे ना अगर ट्रेन नहीं मेरेगा तो गौपाल जिन से पईदल चले आएंगे ना एक बार आप पटना के गांधी मेदान में जूट करके आए वहां से मिल करके हम हमकार भरेंगे और दिल्ली को कहेंगे किया दिल्ली में सरकार चलाने वाले मोदी जी जरा होस में आ रिटेंगे एक बार फिर से हमारी सखलब देख लीजिए और मैं आपको इंहात्याद दिला देता हूं यहां है यहार क्पूद्ध की धकी है महमीर की धकी है गुरूको मिन सिंगहा तो यह जैपी की भीदखत है दिल्ली जब-जब तानाशाही रुख अपनाती है तो बिहा पर दोग तरी को और चंब करके आई ये पहले तो हम लोग तंत्री तरीके से बड़ा जमावरा लगा कर बड़ी जुचान करके सरकार को कहना चाहते हैं कि आप देश बिरोधी NPR, NRC और CA को वापस लिजिए अगर NPR और NRC को ये वापस नहीं लेंगे तो फिर हमको अगले स्टेप पर जाना परेगा अगला स्टेप क्या है गांधी जी को भी याद किये थे ना गांधी जी अंग्रेज को कैसे हडाई थे गांधी जी ने कहा था हो सयोग अंदोलन और असयोग में गांधी का नारा क्या था कि अगर सरकार आपको नागरिक नहीं मानती है तो आप सरकार को सरकार मानना बन करें तो गांधी जी ने जब अंग्रेजों ने नमक कानून बनाया था एक काला कानून बनाया था तो गांधी जी ने कहा था कि इसका हम सोगिने आवग्या करेंगे तो बटाईए ये NPR, NRC और CA काला कानून है जी नहीं है? तो कि आप इसको मानेंगे? तो इसका भी रोज करेंगे नहीं करेंगे? इसलिए अपने महलों के बाहर लिखिए कि इस महले में संभिधान को मानने वाले लोग रहते हैं इसलिए NRC, NPR और CA को नहीं मानते हैं लिखेंगे और नहीं लिखेंगे? और अपने घर के बाहर लिखिए कि जब माई में NPR शुरू होगा तो आप अपने घर के बाहर लिख करके रखिए कि ओ NPR करहाना, साथ में 15 लाख लेकर गयाना बना मताना सरकार को बता देगे कि इंकार करना, हां कहना और ना कहना यह हमारा संभेधानी का धिकार है इसमें कोई करूली दिक्कत नहीं है अगर कोई आप से सवाल भूचता है कि बताए आपके पिता जी का क्या नाम है तो यह आपका अधिकार है तो आपके घर जो आए आपके दाला जी के दाला जी का नाम पूचने तो उसको कहें कि आए रसना भीजिये, उर्वजा भीजिये और उल्टे पंग वापस करेंगे यह काम हम लोगों को करना भरेगा करें अंहीं करेंगे अगर आप करने के लिए तैयार हैं तो मैं आपको बता देता हूं यह बोले हैं ना कि हम एक इंच भी पीछे नहीं हटेंगें बोला है ना मोटा भाई अगर भारत में रहोगे तो भारत के हिसाब से रहोगे और भारत का हिसाब यह है कि हम भारत के लोगे हम धर्म के आधार पर कोई भेज़भाव बर्दास्त नहीं करेंगे यह मान करके रहोगे अगर नहीं मानने के लिए तैयार हो तो वहीं भाग करके जाओगे जहां नीरब मोदीर और मेहुंचोट सी भाग करने गया है और इसी संक्रत के साथ कि यह बरी राई है इस बरी राई में एक चीज का और हमको ख्याल रखना है अगर हमारे हाथ में तिरंगा है अगर हम अपने सीने से अम्बेटकर और गांधी की तस्मीर लगाते हैं अगर हमारे मन में भगत सीन का सपना है तो एक बात को याद रखिएगा किसी भी शूरत में हमको इस आंदोलन में किसी भी हिंसा को परदास नहीं करना है इसी लिए एक चीज़ अपने दिवार में रखिएगा क्योंकि हिंसा हो करते हैं जिनको उपने तर्ग पर भ५रोसा नहीं होता है हम थो कि अनटिसा करने का ज़रत नहीं है सब्सुरेदधर कर दो हो जाता है और जब हमारे पास टर्क है और जब हमारे पास एकता है तो हमको हिंसा की ज़रूरत नहीं है हम कसी भी में लग्यू करेंगे टब फी सित Settings से बड़ी बड़ी चोडवानियों से विला सब्सक्राइब नहीं बढ़ेंगे और धर्म के आधार पर जाद के आधार पर कोई भेवास्विकार नहीं करेंगे और जो हमारा बुनियादी सवाल है उन्हें को भुलियादी सवालों को लेकर के लगेंगे तो एक नारा हम दो दगा रहे हैं उस नारे के साथ यह आगे पसंद है ना तो आप भी इसनारे को लगाया कीजिएगा